हेलो व्यूअर्स, इस लेसन में हम आपको टाइम में आवर्स को ऐड करना सिखाएंगे, Minutes ऐड करना सिखाएंगे और सेकंड वो ऐड करना सिखाएंगे। अभी हमारे पास टाइम है 8 hours 10 minutes and 15 seconds। अगर हम इस टाइम में आवर्स को ऐड करना चाह रहे हैं तो हम इसके लिए फार्मूला इस तरह कुछ होगा, is equal to, ये जो हमारे पास सेल है इसमें हम ऐड करना चाह रहे हैं, इसके साथ हम प्लस लगाएंगे और फिर टाइम फंक्शन से हम इसमें एडिशन करेंगे। तो time TIME bracket start, hours, कितने आवर्स हम ऐड करना चाह रहे हैं, तो ये आवर्स जो फर्स्ट जो आर्गूमेंट है वो आवर है, सेकंड आर्गूमेंट हमारे पास Minutes है और थर्ड आर्गूमेंट हमारे पास सेकंड है। तो हम चूँकि आवर्स ऐड करना चाह रहे हैं 2 आवर्स, तो देखें 2 आवर्स, फिर जो सेकंड आर्गूमेंट है Minutes हम 0 ऐड करेंगे, मतलब हम आवर्स ऐड Minutes ऐड नहीं करना चाह रहे, और फिर हम जो सेकंड्स हैं थर्ड आर्गूमेंट कामा वो भी हम ऐड नहीं करना चाह रहे। तो ये तीनों आर्गूमेंट्स, ये आवर्स में हम 2 देंगे और बाकी जो Minutes और सेकंड के आर्गूमेंट्स है उसमें हम 0 0 देंगे। ब्रैकेट्स क्लोज इन एंटर। ये देखें आवर्स में उन्होंने 2 ऐड किया है तो 10 आ गया है और बाकी जो 10 Minutes है और 15 सेकंड्स है वो एज it is हैं। अब आप Minutes ऐड करना चाह रहे हैं तो वो भी इसी तरह होगा, is equal to, अब आप टाइम देंगे जिसमें आप ऐड करना चाह रहे हैं, प्लस फिर टाइम फंक्शन से हम ऐड करेंगे। तो पहला आर्गूमेंट है हम आवर्स में 2 ऐड करना चाह रहे हैं, फिर Minutes में हम 30 Minutes ऐड करना चाह रहे हैं और फिर सेकंड्स में हम 0 कुछ भी ऐड नहीं करना चाह रहे हैं। तो देखें इस टाइम में हम 2 आवर्स 30 Minutes और 0 सेकंड्स ऐड करना चाह रहे हैं। एंटर। ये देखें 2 आवर्स 2 हमने आवर्स ऐड किए हैं, 10 हो गया, 30 हमने Minutes ऐड किए, 40 हो गया और 15 जो सेकंड्स हैं वो एज it is हैं। इसी तरह आप सेकंड्स को भी ऐड कर सकते हैं, is equal to इस सेल में हम ऐड करना चाह रहे हैं प्लस टाइम फंक्शन से पहला 2 घंटे हम ऐड करना चाह रहे हैं, 2 आवर्स 30 Minutes हम ऐड करना चाह रहे हैं और हम 25 सेकंड्स हम ऐड करना चाह रहे हैं। एंटर। ये देखें 2 hours 30 minutes and 25 seconds। Formula bar में आप इसे देख सकते हैं। So this is how hours, minutes and seconds are added to certain time. So this is enough for this lecture, and please don't forget to subscribe to my channel. Thanks.